शुभोदय विद्यार्थियों, मैं P Anita ZPHS Nacharam में हिंदी अध्यापिका हूँ। विद्यार्थियों, पिछले कई वीडियो के माध्यम से आप लोग पठित गद्यांश को, अपठित गद्यांश को और पठित पद्यांश को समझ चुके हैं। विद्यार्थियों, आज मैं कक्षा दसवीं हिंदी पाठ्यक्रम एक के अंतर्गत सम्मिलित अपठित पद्यांश के बारे में हम चर्चा करेंगे। Apatith padhyamsh के रूप में पांच अंकों के लिए दिया है, यानी एक Apatith padhyamsh दिया जाएगा। पांच प्रश्न एक एक अंक के लिए होंगे। इसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिलेगी। अब हम एक सरल Apatith padhyamsh को देखेंगे। बच्चों, अब हम एक Apatith padhyamsh को देखेंगे।
एक कौवा प्यासा था, जग में पानी थोड़ा था। एक कौवा प्यासा था, जग में पानी थोड़ा था। कौवे ने डाली कंकड़, पानी आया ऊपर। कौवे ने डाली कंकड़, पानी आया ऊपर। कौवे ने पिया पानी, खत्म हुई कहानी। कौवे ने पिया पानी, खत्म हुई कहानी।
प्रश्न और जवाब देखेंगे। पहला प्रश्न, कौवा जग के पास क्यों आया? इसका जवाब है, कौवा प्यासा था इसीलिए वहां जग के पास आया। दूसरा क्वेश्चन, जग में क्या था? जग में थोड़ा पानी था। तीसरा प्रश्न क्या है बच्चों यहाँ, कौवा पानी ऊपर आने के लिए क्या किया? इसका जवाब, कौवा जग के पानी को ऊपर लाने के लिए कंकर डालने लगा। कौवा कंकर जग में डालने से पानी ऊपर आया। नेक्स्ट प्रश्न देखो बच्चों, कौवा ने अपना प्यास किस प्रकार बुझाया? इसका जवाब होगा, कौवा जग के अंदर के पानी को पीकर अपना प्यास बुझाया। और इस पद्यांश का शीर्षक क्या हो सकता है? बच्चों, इस पद्यांश का शीर्षक एक कौवा प्यासा था रख सकते हैं, या प्यासा कौवा शीर्षक भी रख सकते हैं, या श्रम का फल मीठा हो सकता है। देखिए ना बच्चों, अभी इसी प्रकार के और एक Apatith padhyamsh पढ़कर हम चर्चा करेंगे और नए प्रश्न बनाएंगे।
ठीक है बच्चों, अब हम इसी प्रकार का और एक Apatith padhyamsh पढ़कर हम चर्चा करेंगे और नए प्रश्न बनाएंगे।
देखो कोयल काली है पर मीठी है इसकी बोली। देखो कोयल काली है पर मीठी है इसकी बोली। इसने तो कूक कूक कर आमों में मिश्री घोली, आमों में मिश्री घोली। कोयल कोयल सच बताओ क्या संदेशा लाई हो, बहुत दिनों के बाद आज फिर इस डाली पर आई हो।
ठीक है बच्चों, आप यहाँ पद्यांश देखे हैं ना? हाँ, अब हम प्रश्न और उत्तर सीखेंगे। पहला प्रश्न देखो बच्चों, कोयल की बोली कैसी है? कैसी है बच्चों? कोयल की बोली मीठी है। बाद में यहाँ प्रश्न देखो बच्चों, आमों में मिश्री कौन भरती है? कोयल कू कू कर आमों में मिश्री भरती है। बाद में यह प्रश्न देखो बच्चों, वसंत ऋतु में कोयल क्या लाती है? वसंत ऋतु में कोयल संदेशा लाती है। बाद में यह प्रश्न देखो बच्चों, आप कौन-कौन से काले रंग के पक्षी देखे हैं, उनके नाम लिखिए। आप काले रंग के पक्षी देखे हैं ना बच्चों? हाँ, सही जवाब है कौवा, कोयल हम लिख सकते हैं। अंतिम प्रश्न देखो बच्चों, यहाँ इस कविता का शीर्षक क्या है? हाँ, क्या हो सकता है बच्चों? कोयल, वसंत ऋतु, कोयल के बोली। इसी प्रकार के अन्य Apatith padhyamsh से शीर्षक के बारे में पूछा जा सकता है और कवि के बारे में भी प्रश्न पूछा जा सकता है। कवितांश से संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है। इस प्रकार का Apatith padhyamsh से पांच प्रश्न पूछा जा सकता है, जिसके पांच अंक होते हैं। जो आप लोग कविता को अच्छी तरह प्रश्न पढ़कर, प्रश्नों को समझकर आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। बच्चों, आप लोग विविध प्रकार के Apatith गद्य पद्यों का अभ्यास लगातार करते रहे। धन्यवाद बच्चों, हम फिर मिलेंगे।